नई दिल्ली में भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा अधिसूचना जारी करने के साथ ही पूरे देश में आचार संहिता लागू हो गई है, जिसका पालन सबके लिए अनिवार्य है। इसमें कई बातों का ध्यान रखना है। निर्वाचन के समय कोई भी सरकारी कर्मचारी पॉलिटिकल एक्टिविटी में शामिल नहीं हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो इसे भी आचार संहिता का उल्लंघन माना जाएगा और कड़ी कार्रवाई की जाएगी। मंत्रियों द्वारा ऑफिशियल वाहनों का प्रयोग राजनीतिक कार्यों के लिए रोक लगा दी गई है। इसके साथ ही सबको इन बातों का ध्यान रखना होगा। पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा का कैश लेकर नहीं चल सकेंगे। नेताओं को अपनी गाड़ियों से पार्टी के झंडे हटाने होंगे। राजनैतिक दलों के पदाधिकारी आरओ से अनुमति लेकर गाड़ी में झंडे का प्रयोग कर सकेंगे। लाउड स्पीकर का प्रयोग करने की अनुमति सुबह छः बजे से रात दस बजे तक ही दी जाएगी। अब कोई सरकारी वाहन राजनीतिक कार्यों में प्रयोग नहीं किया जाएगा। ऑफिशियल कार्यों को कैंपेनिंग के कार्यों में मिक्स नहीं किया जाएगा। किसी भी प्रकार का प्रलोभन पर रोक लगा दी गई है। वोटरों को आर्थिक अथवा कोई और प्रलोभन देकर वोट नहीं मांगना है। निर्वाचक के द्वारा किसी भी प्रकार की जातीय और सांप्रदायिक अपील नहीं की जाएगी। दूसरी पार्टियों एवं उनके कार्यकर्ताओं द्वारा असत्यापित आरोपों के आधार पर आलोचना नहीं की जाएगी। किसी भी धर्म स्थल का प्रयोग चुनाव प्रचार के लिए नहीं होगा और वहाँ भाषणों, पोस्टरों, बैनरों को लगाने की मनाही है। ऐसा किसी भी जगह पर रैली की अनुमति नहीं दी जाएगी जहाँ पर पहले से ही किसी पार्टी की बैठक चल रही हो। बूथों और पोलिंग स्टेशनों के पास किसी भी प्रकार के झंडे, पोस्टर, चिन्हों का, प्रचार सामग्रियों का प्रयोग निषेध है। सरकारी परिसर में किसी भी प्रकार की wall painting, banner, poster, hoarding व झंडे की लगाने की अनुमति नहीं होगी। सरकारी गेस्ट हाउसों में भी किसी भी प्रकार की पॉलिटिकल एक्टिविटी की अनुमति नहीं दी जाएगी।
पोलिंग स्टेशनों के 100 मीटर दायरे के अंदर किसी भी प्रकार की चुनावी मीटिंग या कन्वेंसिंग नहीं होगी। किसी तरह की अफवाहें न फैलाएं जिससे मतदान प्रभावित हो। दूसरे राजनीतिक दलों के कार्यक्रम या प्रचार में व्यवधान न डालें। चुनाव सामग्रियों पर मुद्रक व प्रकाशक का नाम जरूर लिखें। आचार संहिता के अन्य नियमों का पालन करें। पुलिस व प्रशासन का सहयोग करें। चंदौली समाचार भी अपने सभी दर्शकों से यह अपील करता है कि आचार संहिता का पूर्ण रूप से पालन करें और बताए गए बातों पर ध्यान रखें।